Hello friends, I am champion Mahipad आज हम C language में function के वारे में जानने जा रही हैं तो function होता क्या है और ये क्या काम करता है function होता है group of statement group of statement means कि अगर हम एक particular काम करना चाहते हैं let us suppose हम add करना चाहते हैं एक function में अगर हमें 10 बार add करना है कुछ भी चीज तो हम उसके लिए एक program में अगर हमे add करना है 10 बार तो हम उसके लिए एक function आते है add नाम का ताकि हम अगर 10 बार add करना चाहें तो हमें बार-बार add का प्रोसीजन अपलाई करना पड़े इस तरह है कि चीजों के लिए हम function मना सकते हैं तो आईए इसका syntax देखते हैं सबसे पहले return type return type मिन्स क्या है integer है void है float है यह return क्या करेगा अगर हम एक function को value pass करते हैं हम कहते हैं आप 2 प्लस 3 कीजिए तो हमें 5 results भी मिलना चाहिए न तो हमें return type से मिलता है कि तो प्लस 3 अगर हम integer दे रहे हैं दो तो इंटीजर समाएगा तो आप उसका return type integer हो सकता है अलग अलग तरह से हो सकता है इसका example से अच्छा समझाएगा अभी हम वह भी करेंगे उसके बाद function name and parameter list parameter list मिन्स हमें क्या चीज़ पास करनी है हमारे function को उसका body of function यह आता है example इस line के बारे में भी हम सीखेंगे थोड़ी देर में उसका यह देखिए हमारा program function को implement करने के लिए main मनाया a b c a में 7 b में 10 c is equal to add a b add क्या है function मनाया है मैंने जो क्या करेगा a और b दो integers को add करेगा कि तो हम values पास कर रहे हैं एक integer a एक integer b और उसका sum c में add कर रहे हैं तो अब यहां पर देखिए function मनाया अलग से जब हम दो integer को add करें है तो उसका return type भी integer ही होगा वो return integer ही करेगा तो यह integer add integer x यहां पर जुरूरी नहीं अब same variable name ले यहां पर यह a का अलग memory space होगा और x का अलग memory space होगा function same memory को use नहीं करते वो अलग-अलग memory को use करते हैं ओके तो यहां पर x को अलग से memory allocate हो जाएगी ओके और y को अलग से memory allocate हो जाएगी ओके उसके बाद यहां पर क्या कर रहे हैं यहां पर हम क्या क्या कर रहे है रिटर्न क्या कर रहे है एक्स प्लस y एक्स और y को जोड़कर रिटर्न कर रहे हैं और वो रिटर्न कहां पर सेव हो रहा है सी ने तो आईए इसका output देख रहे हैं यहां पर हमने उसका आउट्पूट चो लिए इस लाइन का क्या मीनिंग है इस लाइन का मीनिंग है हमें हमने यहां पर एक फंक्शन यूज़ किया एट लेकिन उसको यह होती है उसकी डेफिनेशन उसको define हमने बाद में किया तो compiler तो कहेगा कि आपने function मनाया ही नहीं तो हमें compiler को बताना होता है कि हम एक function बनाने जा रही है तो उसका हम यहां पर prototype देते हैं उसकी declaration उसकी prototype यहां पर बताते है कि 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 तरहां का होगा है कि इंटीजर रिटर्न करेगा नाम होगा और दो इंटीजर पास किये जाएगे तो यह चीज होती है उसकी prototype यह है functions के बारे में thank you